हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मोडरन क्लासिज देखे आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं मिक्सर एंड एलिगेशन का नेक्स टाइप पढ़ने जा रहे हैं और इस टाइप ने जो प्रशन देखेंगे उसमें कुछ प्रशन इस प्रकार से होंगे जब बस्तु की मात्रा को बार हाँ दोस्तों के साथ सेर कर दिए कर दिए कि वीडियो पसंद है तो लाश्ट तक जरूर बने रहे हैं तो चलिए दोस्तों हमारा पहला कुछ इस प्रकार से है किसी बरतन में 50 लीटर द्रव रखा गया है उसमें से 5 लीटर द्रव निकालकर एक दूसरा द्रव डाल दिया लीट लीटरी में a लार già तथे तो बरतन में जो लाश्ट में पहले द्रव की मातरा है वह क्या है इसी को हमें देखना है वही ग्यांत करना है देखी इसको हम कैसे सोल्प्स करेंगे और कैसे बनाएंगे इसके लिए थोड़ा सा सिर्भ समहना होगा ऑपको इसमें 2-3 बाते जो दी गई है उनको ध्यान दीजेगा इसमें मात्रा को घटाया जा रहा है क्या किया जा रहा है पहले मात्रा घटाया जा रहा है और उसके बाद फिर वही जो बस्तु है उसमें कुछ दुसरा द्रोव अगरा डाल दिया जा रहा है तो देखिए सबसे पहले हम इसमें देखे जा रहा है जो घटाया जा रहा है उतना ही क्या किया रहा है फिर प्लस किया जा रहा है समझ रहे हैं उतना ही फिर से प्लस किया रहा है तो जब ऐसा बात आता है तो आप इसके लिए क्या किजेगा आप से लाश में सिर्फ यही बात पुछेगा कि जो लाश में जो लाश्ट क समझेगे मान लीजिए यह एक हमारा बाल्टी है या ग्लास है जो भी समझे लिजिए और इसमें एक द्रव है फॉस्ट द्रव और उसमें हम क्या कर रहे हैं इसमें से पांच लीटर द्रव को हम निकाल रहे हैं अब फिर अगलाद यानि सेकेंड टाइप का द्रव हम पांच मिस्रन कर वह सब्सक्राइब हैं कि लिए जब पहले बार निकाला जा तो यह क्या हो गया वं तू यानि दोनों हो गया अब क्या मात्रा हुआ इसके भी से में कुछ नहीं कह सकते लेकिन अब क्या हुआ पहला दूसरा दो मात्रा मिलके तैयर हुआ जब दूसरा बार में निकाला जाएगा तो पहला और दूसरा दोनों निकाला जाएगा तो कुछ ऐसा ही कंडिशन घट आपके साथ तो इसे कैसे बनेगा ध्यान दिजेगा तो अंतिम बार में जो मिस्वरण की सुध मात्रा बच रहे हैं उसको हम ग्यात करने के लिए करेंगे क्या ध्यान दिजेगा कि जो अंत में द्रव यानि कि पहला द्रव द्रव की मात्रा पहले द्रव की मात्रा जो होगी वह क्या होगी इसको ज्यात करने के लिए हम ध्यान से देखेगा जो प्रारंभिक में प्रव से लिख ले रहे हैं तो समझ लिजेगा प्रारंभिक मात्रा जो है इस मात्रा को ध्यान दिजेगा और दूसरी बात कितना घटाया जा रहा है इसी चीज को बार बार रिपीट कर दें हम यानि कि प्रारंभिक मात्रा में से हम जितना घटाया जा रहा है उसको हम घटाएंगे यानि जो माइनस किया रहा है हम माल लेते हैं कि यही लीटर मैंस किया गया ग्हाल फिर दी लीटर जो है lot इसको फूफिर नीचे फिर से हम क्या लिखेंगे प्रारंभिक मात्रा को समझे प्राणम्भिक मात्रा कि अब को समझ में आ होगा नहीं समझ आया है तो घमलानी की बात नहीं है यह परकिरिया जिदनी बार अपनाई जाएगी इसको हम उतना बार लिखेंगे यह बात आपको ध्यान देना है मान लीजे पहले बार में यदि ए लीटर घटाया गया है तो हम एक माइनस करेंगे यदि यही बात दूसरे बार में भी ए लीटर ही घटाया जा रहा है तो हम उसको ए लीटर ही मानेंगे लेकिन जब दूसरे बार में अलग मात्रा जैसे पहले बार में हमें पांच लिटर घटा ना हो सकता है तीसरे बार में दस लिटर घटा ना हो सकता है तो ऐसा करके जब बढ़ रहा है तो हम एक आमान सिर्फ चेंज करेंगे और उसी के सहरे बनाने का प्रयास करेंगे चलिए बहुत ही कम समय में ऐसा question आता है तो बन जाता है लेकिन सबसे बड़ी बात होता है कि लड़कों को फर्मुला याद नहीं रहता है तो आप से request करेंगे सबसे पहले इस फर्मुला को जरूर ध्य पचास लीटर है ध्यान दिजेगा पचास लीटर द्रोव है तो इसको हम मानेंगे कि प्रारंभिक मात्रा क्या है पचास लीटर इसमें क्या क्या जा रहा है इसमें किया जा रहा है कि पचास में से पांच लीटर को घटाया जा रहा है अब बटा में हम प्रारंभिक मात्रा ही लिखेंगे फिर यह बार कितना बार तो हमें तीन बार स्वाश्च मायनस-पांच यही बात टीमर दो खोंगे निची हमेशा क्या रखना है प्रारंबिक मान ही रखना है और यहां रखना है वह प्रारंबिक मान यहां क्या रखना है यहां प्रारंबिक मान और यहां प्रारंबिक मान जितना घटाया जा रहा है उसको बार बार हम रिपीट करके लिखेंगे जितनी बार घटाया जाएगा अब इ वेखे इसको हेदी कटाना चाहेंगे तो पांच से दस बार में फिर से पांच नमा पैतालीस हो जाएगा पांच नमा प्युता समझीघा तो फिर नीचे में दस दूना के बीस हो जाएगा आप इसको आजिसे कीजेगा तो आपका जो आएगा वाज कितना आएगा 36 दस्मलों 4-5 लिटर आएगा यानि कि आप समझेगा कि लाश्ट बार में क्या हुआ कि जो देखे समझेगा यहाँ जो पहला जो द्रव था वह 50 लिटर था लेकिन यही बार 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 जब परक्रिया अपनाई गई 5 लिटर निकाल के उसमें दूसरा द्रव मिलाएगा फिर स से मिलाएगा तो हमें लाश में जो इसकी मात्रा थी यानि पहले जो बस्तु है पहले द्रव है उसकी जो मात्रा है वह 36 पॉइंट चार लिटर आसाइक देखे के क्वेस्चन बहुत ही असान है समझ में आ गया होगा नहीं समझ में टेंसर ने लेना है अगला को देखेंगे पक्का आपको समझ में आएगा देखें तो चले दूस्तों हमारा अगला प्रशन देखे कुछ इस प्रकार से है देखें एक बरतन में साथ लिटर दूद है उसमें से 12 लिटर दूद निकालकर पानी भर दिया जाता है उतना ही पानी भर जाता है फिर उसके बाद बताया ज सब्सक्राइब करने के लिए इसमें से पहले हम साठ मान लेंगे प्रारंभिक मात्रा और उसमें क्या किया रहे है आपको समझ में आ गया होगा। इसमें बारे लीटर पानि एड कर दिया रहा है, फिर से बारे लीटर निकाला जा रहा है यानि अब दूद जो दूसरा बार निकलेगा, दूद और पानी का मिस्रा निकलेगा, उसके बाद फिर से इसमें पानी एड्ट कर दिया रहे, समझ में बूर! तो बस सी को हम करेंगे, प्रारंबिक मात्रा यहां रहेगा, यहां नीचे जितना बार रहेगा उतना बार स्वार करेंगे अब इसको सोल बहुर गरेंगे तो क्याאש एक बार कियो जाएगा तो चार आठे बतीस, चार चवु के सोल, उन्नीस हो जाएगा, बटा में पांच, अब देखें, पांच से दी कटाना चाहेंगे, तो पांच से कटाएगा, तो पांच यहीं पंदरा, पांच आठे चालिस, पंचवु के बीज, यानि 38 दसमरो, कितना है है, 38 दसमरो, चार लीटर, जो हमारा लास्ट टाइम में दूद बचेगा, उसमें दूद क्या रहेगी, 38 दसमरो, चार लीटर, बाकी क्या रहेगा, बाकी पानी रहेगा, क्योंकि हमारा जो, जो मिस्रन बना है, लास्ट में, वह टूटल साथी लीटर है, लेकिन 38 दूद बचा है, बाकी जितना है, व यानि जो मिस्रण है उसमें से पूरे मिस्रण में से 10 लिटर निकाला जा रहा है और उसके बाद क्या किया रहा है पुना 10 लिटर पानी डाल दिया रहा है फिर जो नया मिस्रण तैयर हो रहा है उसमें से क्या किया रहा है कि फिर से 8 लिटर निकाला रहा है पूरे मिस्रण में से फिर उसमें 8 लिटर पानी डाल दिया रहा है तो उसके बाद लाश्ट में ग्लिसरीन की मात्रा है वह क्या है थोड़ा समझेगा इसकी बातों को जैसे हमारा क्या है कैंगा सबस्क्रेंगा सब्सक्राइब अधिन करते हुए कि इस जो सो सबस्क्राइब यह पकर निकु कुए और दोनों ट्यां के यहां को दूसरी काम किया रहा है और इसको से बनाएंगे ध्यान से देखिएगा देखे इसमें जो है प्रारंभिक मात्रा 40 लीटर है जो घटाया जा रहा है कैसे घटाया जा रहा है ध्यान से घटाया जा रहा है आपको पहले बार में 5 लीटर यानि में से 5 घटाया गया. नीचे हमको क्या लिखना है इस बात को पता होना चाहिए आपको सिर्फ प्ररामभिक मात्रा है 요नि 40 ही लिखेंगे. फिर सेकेंड बार क्या हुआ? 40 में से 10 निकला गया. फिर इसको हम 40 लिखेंगे. तिसरा बार में क्या हुआ भाई तिसरा बार में 40 में से हमको 8 निकाल गया है फिर से हम 40 लिखेंगे ऐसा करेंगे अब देखे इसको हम सुल्प करने का प्रयास करेंगे बहुत इतना लिखने की ज़रूद भी नए है आप यदि चाहें तो इसको जुबान से हल कर सकने हैं सिर्फ 40 लिखे, यहां से घटा के डारेट लिखे फिर यहां से भी घटा के लिखे, फिर यहां से भी घटा के लिखे जैसे देखे हम यहां लिखना है इसको समझेगा 40 बटा में 35 बटा में 40 हो जाएगा चार दुना के आठ और देखें यहां से 10 हुआ भी 10 बचा है लाश में यहां समझेगा अब देखें 2 से कटाएंगे तो 5 बार में 5 से कड़ेगे तो 5, 7, 35 साथ तरीके एक कईस यारी कुल मिलाके कहा जाएं तो एक कईस लीटर है देखें कितना असान है और इसी तरह से हम लोग आगे बढ़ने हैं देखें हमारा अगला क्वेस्टन क्या है तो चलिए दोस्तों हमारा अगला प्रशन देखें कुछ इस प्रकार से है एक पात्र में 60 की मता रखा गया है और उसमें बोला जारा है क्या कि 10 लिटर को निकालकर उतना ही पानी डाल दिया पिर इसके बाद 15 को निकाला जाता है अब पूना क्या यह देखें है और अ listen गटाना क्या है यानि वह सकते हैं कि शाथ माइनस ड़स बतामें हमारी होगी बतामे आंना होगा है वह उनसे क्वेह साथ करें रहा है क्या टेस्थरा बारन liegt गटाए क्षто साट माइनस बारह फिर से बटा में साट इसको सुल्ब करेंगे तो क्या होगा देखिए एक जी ंसे कन्सल कर सकते हैं उपर से खटाएंगे तो होगा आपका पचास गूड़े इसको करेंगे तो 45 बटा में साथ फिर उसके बाद इसको इंदि किया जाए तो और 40 वता में साथ देखे 15 45 15 के 60 हो जाएगा चार से इसको कटा है तो चार के चार चार दुना के आट बर चोग करतालीस हो जाएगा 12 5 65 5 दहो पचास अब दोस तियाए के क्या हो जाएगा 30 लिटर देख कितना आसान है और कितना जल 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 इसका इंसर आ रहे अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद